हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल m.a rasoyi में। क्या आप वही वही सब्जी खा खा कर बोर हो चुके हैं? तो आप इस besan ki sabji को ज़रूर ट्राई करें। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो चलिए हम बनाना शुरू कर लेते हैं। तो हमें बनाने के लिए हमें चाहिए बेसन। बेसन को मैंने पहले से ही अच्छे से इसे छान लिया है और मैंने एक कटोरी बेसन लिया है। साथ ही में हम ऐड करेंगे नमक। जितना हमने बेसन लिया है तो उसी हिसाब से हम नमक भी ऐड कर लेते हैं। और थोड़ा सा ऐड करेंगे हम जो हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर से कलर बहुत ही बढ़िया आता है, तो हल्दी पाउडर को भी ऐड कर लेते हैं। और साथ ही में ऐड करेंगे हम ये दो चम्मच छोटे चम्मच से रिफाइंड ऑयल। आप रिफाइंड ऑयल ले लें या सरसों का भी तेल ले लें, कोई भी ले लें, इसे ऐड कर लेते हैं। इससे क्या होता है, चिपकता नहीं है आटा हमारा, जो बेसन का आटा हम लगाते हैं। अब इसमें थोड़ा सा मिलाएंगे और इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करके बस इस तरीके से हमें अच्छे से हमें आटा को हमें लगा लेना। हमें आटा को ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाना, बस इस तरीके से लगाना जिस तरीके से हम पूड़ियाँ बनाते हैं उस तरीके का आटा हमें लगा लेना है। तो आप देख सकते हैं आटा को मैंने लगा लिया है, ज़्यादा सॉफ्ट आटा नहीं है। तो आटा को थोड़ा सा और हम मसीड़ेंगे और मसीड़ के हमें इसके क्या करना है, हमें लोइयाँ बना लेनी है। हमें जिस तरीके से हम पूड़ी बनाते हैं उससे हमें थोड़ी बड़े ही लोई को हमें बना लेनी है। तो देखिए मैंने तीन लोई बना ली है, उतने आटे में हमारे तीन लोई बन चुकी हैं। तो लोई को हमें क्या करना है, इस पूड़ियों को हमें बेल लेना है। थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और हल्का सा हमें मोटा ही बेलना है, हमें ज़्यादा पतला नहीं बेलना है। इसे हमें पूड़ी से हमें हल्का मोटा ही रखना है। तो इस तरीके से हमें पूड़ी को हमें बेल लेना है। तो आप देख सकते हैं, देखिए पूड़ी हमारी हल्की सी मोटी है। इस तरीके से हमें सारी पूड़ियों को भी हम बेल लेते हैं। और बस इस तरीके से हमें पूड़ियों को हमें बेल के हमें साइड में रख लेना है। तो आप देख सकते हैं मैंने तीनों पूड़ियों को मैंने बेल लिया है। हल्की मोटी ही है हमारी पूड़ी, आप ध्यान रखें इन पूड़ियों को बनाएं तो आप थोड़ा सा हल्का मोटा ही रखें, तभी आपकी रेसिपी अच्छी बन पाएगी। तो जी मैंने पानी गर्म होने के लिए रख रख दिया है, लगभग जी आधा लीटर पानी है। तो पानी को बढ़िया से गर्म कर लेते हैं। जैसे ही अच्छे से पानी हमारा गर्म होगा, जैसे पानी में हल्का सा उबाल आने लगेगा तो पानी में गैस की फ्लेम को हम कर देते हैं मीडियम। मीडियम आंच में हम जो हमने पूड़ियाँ बनाई हैं तो इसमें हमें ऐड कर देना है। तो हमें सारी पूड़ियों को हमें तीनों पूड़ियों को एक साथ ही ऐड कर देना है। तो पानी में जैसे अच्छे से उबाल आने लगे तो पूड़ियों को भी ऐड कर दिया है। तो इसे हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर कर और हमें ढक्कन लगा के हमें पाँच से छः मिनट तक हमें पकाना है। तो इतने में पाँच से छः मिनट में हमारी जो पूड़ियाँ हैं बढ़िया से अच्छे से पक जाती हैं। तो पाँच मिनट पकने देते हैं। तो पाँच मिनट हो चुके हैं तो चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं जो पूड़ियाँ हैं हमारी जो वो पानी के ऊपर तैर के आ चुकी हैं। तो हमारी जो पूड़ियाँ हैं बढ़िया से अच्छे से पक चुकी हैं, देख सकते हैं आप। तो पूड़ियों को हमें क्या करना है, निकाल लेना है। आराम से निकालिएगा, नहीं तो क्या है जो वरना क्या है जो पूड़ी है पानी में पूड़ी हमारी पकी है तो क्या टूट भी सकती हैं। तो हमें आराम से हमें निकाल लेना है।
पूड़ियों को मैंने निकाल लिया तो हम होने देते हैं ठंडा, हल्का सा ठंडा होने देते हैं। जैसे हल्के सी ठंडी पूड़ियाँ हमारी हो जाएँ तो इनको क्या करना है, हमें फीस कट कर लेना है। इस तरीके से आपको जिस तरीके से भी पसंद हो फीस, उस तरीके से आप फीस कट कर लें। तो इसी तरह से हम फीस को हमें कट कर लेना है। तो बहुत ही आराम से फीस कट हो जाते हैं। तो आप देख सकते हैं इसी तरह से हमें फीस को हमें कट कर लेना है। जब कभी भी आपके घर में सब्ज़ी ना हो, कुछ अलग खाना हो, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। ये रेसिपी बहुत ही बढ़िया लगती है। आप एक बार ट्राई करेंगे तो आपके घर में सबको पसंद आएगी। तो देखिए इस तरीके से हमें फीस को हमें कट कर लेना है। बहुत ही आराम से फीस कट हो जाती है। तो इसी तरह से हमें सारी पूड़ियों को हमें फीस कट कर लेना है। आप एक बार ये रेसिपी बनाओगे तो आपको घर में बार बार आपको बनाना पड़ेगी, ये सबको बहुत ही पसंद आएगी। तो इसी तरह से देखिए मैंने सारे पीस मैंने कट कर लिए हैं, तो इन्हें हम साइड में रख लेते हैं। गैस पे रखी है कढ़ाई, तो कढ़ाई को कर लेते हैं बढ़िया से गर्म। अब इसमें हम डालेंगे सरसों का ऑयल, एक चम्मच करीब ऑयल डालेंगे। तो ऑयल को बढ़िया से अच्छे से गर्म होने देना है, क्योंकि सरसों का ऑयल डाला है तो बढ़िया से अच्छे से धुआँ धुआँ सा हमें गर्म कर लेना है, तब तक धुआँ ना छोड़ने लगे। जैसे अच्छे से सरसों का ऑयल गर्म हो जाए तो एक चम्मच हम डालेंगे जीरा, साथ ही में हम ऐड करेंगे दो तेज पत्ते। उन्हें अच्छे से हल्का सा फ्राई होने देंगे जीरा को, ताकि जीरा अच्छे से चटक जाए और अच्छे से फ्राई भी हो जाए। तो इन्हें अच्छे से बढ़िया से करते हैं फ्राई। जैसे ही अच्छे से फ्राई होगा तो मैंने लिया है जो प्याज और अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, साथ ही में पीस लिया है, तो ये ऐड कर लेते हैं। और गैस की फ्लेम को मीडियम करेंगे। अब स्वाद अनुसार डालेंगे हम नमक और बढ़िया से अच्छे से मिलाएंगे। मिलाने के बाद तो प्याज को अच्छे से हमें पकने देना है। गैस की फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है। जैसे ही हमारे प्याज पकने लगे तो प्याज पक प्याज हमारी पक रही है तो, तो हम कुछ ले लेते हैं मसाले। तो मैंने लिया है एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लिया है मिर्च पाउडर और डेढ़ चम्मच लेंगे हम ये धनिया पाउडर लेंगे, आधी चम्मच ऐड किया है जी गरम मसाला और आधी चम्मच ऐड करेंगे जी हम अमचूर पाउडर। इन्हें सब कुछ मसालों को अच्छे से मिला लेते हैं और पानी डालकर बढ़िया से इनका हमें घोल बना लेना है। इस तरीके से जो मसाला हम ऐड करते हैं तो सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है, सौ गुना सब्ज़ी का टेस्ट बढ़ जाता है। तो इस तरीके से हमें मसाले को हमें ऐड करना है। तो आप देख सकते हैं बढ़िया से हमें मिला लेना है। देख सकते हैं एक भी लम्स नहीं है मसाले का। तो इसे हम साइड में रख लेते हैं और प्याज को चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं प्याज भी हमारा अच्छे से पक गया है। प्याज से जो ऑयल है वो अलग होने लगा है। तो अब मसाले को हम इसी में ऐड कर लेते हैं।
और मसाले पकाते समय हमें एक बात का ध्यान रखना है, बस मसाले पकाते समय हमें गैस की फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है, ज़्यादा हाई फ्लेम में हमें गैस मसाले को नहीं पकाना है, तभी हमारा मसाला अच्छे से पक पाएगा। तो देख सकते हैं मसाले को भी ऐड कर लिया, बढ़िया से मिला लिया है। अब ऐड करेंगे हम कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो मसाले को अच्छे से हम पकने देते हैं चार से पाँच मिनट तक, जब तक अच्छा सा कलर ना आने लगे। और गैस की फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है, बीच बीच में हमें चलाते रहना है मसाले को। चार से पाँच मिनट हो चुके हैं तो आप देख सकते हैं मसाले का कलर भी बढ़िया आ गया, मसाला भी हमारा अच्छे से पक गया है। इस मसाले से ऑयल अलग होने लगा है। तो जो हमने पीस कट करके रखे हैं पूड़ियों के, तो ये ऐड हम कर लेते हैं। और ऐड करने के बाद हमें चार से पाँच मिनट तक इस तरीके से हमें इन्हें मसाले में अच्छे से कूट करके इसे हमें फ्राई करना है, ताकि जो मसालों का फ्लेवर है हमारे जो पूड़ियों के पीस में हमें इनमें अच्छे से फ्लेवर आ जाए। तो इसी तरह से हमें बीच बीच में हमें चलाते रहना है और अच्छे से हमें मसाले के साथ इन्हें फ्राई करना है। जैसे दो से तीन मिनट हो जाए तो इसमें हम पानी ऐड करें। मसाले के साथ बढ़िया से हमें मिला लेना है ताकि मसाले का अच्छा सा फ्लेवर आ जाए और अच्छे से खुशबू भी आने लगे, अच्छे से रोस्ट भी हो जाए। तो बढ़िया से जैसे अच्छे से रोस्ट हो जाएंगे तो इनमें हम ऐड करेंगे हम पानी। पानी को हमें एक गिलास करीब हमें पानी ऐड करना है और आप अपने हिसाब से ऐड कर लें, आपको जितने ही ग्रेवी आपको पसंद हो उतनी आप ऐड कर लें। और बढ़िया से मिलाना है और मिलाने के बाद बढ़िया से हमें अच्छे से मिला लेना है। आप देख सकते हैं तो बढ़िया से अच्छे से मिला लिया है, बहुत ही बढ़िया अच्छे से मिला लेना है ताकि एक भी लम्स ना रहें। और हमें ढक्कन लगा के हमें चार से पाँच मिनट तक ही हमें अच्छे से पकाना है ताकि अच्छे से जो हमने पानी ऐड किया है तो पानी भी हमारा अच्छे से पक जाए और बढ़िया से हमारी सब्ज़ी भी अच्छे से पक जाए अच्छे से। तो हमें इसे ढक्कन लगा के हमें चार से पाँच मिनट हम पकने देते हैं। तो चार से पाँच मिनट बाद हम आपसे मिलते हैं। तो पाँच मिनट हो चुके हैं पकते हुए, आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया है और ग्रेवी भी बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हुई है। तो इसे हम थोड़ा सा हमें मिलाना है। तो देख सकिए हमारी जो besan ki sabji है बन के तैयार है। तो आप इस besan ki sabji को एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो लीजिए सर्व करने के लिए तैयार है। तो चलिए हम सर्व कर लेते हैं। तो besan ki sabji को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर ट्राई करके अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को दोस्तों और फैमिली वालों के साथ शेयर करना इस वीडियो को बिल्कुल भी ना भूलें। इस रेसिपी बहुत ही tasty और बहुत ही लाजवाब बनके तैयार हुई है। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो देख सकते हैं आप हमारी जो besan ki sabji है बनके तैयार है। तो चलिए मिलते हैं इसी तरह की एक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।